नमस्कार दोस्तों, LEARNING UNIVERSE में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग आ, मकर रेखा के ऊपर अवस्थित देशों के बारे में जानेंगे कि मकर रेखा पे कितने देश अवस्थित हैं यानी स्थित हैं और ये कौन-कौन से महाद्वीप में हैं, इनके ऊपर चर्चा करेंगे। जहाँ से हर परीक्षाओं में सवाल पूछे जाते हैं, चाहे वो UPSC हो, चाहे स्टेट पीएससी हो, चाहे वो Onedayexams हो, Ssc हो, सब में पूछे जाते हैं। तो इसके ऊपर आज हम लोग चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम लोग रेखाओं के बारे में जान लेते हैं। तो रेखाओं के बारे में जानने से पहले हम सबसे पहले हम लोगों को इस मैप के ऊपर देखना होगा। इस मैप में यहाँ पे देखिए, ये, ये देखिए, ये जो रेखा है इसे कहते हैं कर्क रेखा, ये वाली। और दूसरी जो ये रेखा है इक्वेटर जहाँ लिखा है इसे कहते हैं भूमध्य रेखा। और तीसरी ये जो है tropic of Capricorn, इसे कहते हैं मकर रेखा। तो हमें जो है इसी रेखा के ऊपर जितने देश अवस्थित हैं इनके बारे में जानना है। इनके ऊपर अवस्थित देशों के बारे में हम आपको एक जो है कोड बताएंगे, उस कोड को आप याद कर लेंगे, बहुत आसान है। तो आपके पूरे के पूरे जो दस देश अवस्थित हैं उनके बारे में आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो इस रेखा को देखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं मैप को। अब पूरे के पूरे देश इसमें आ जाएंगे। तो ये देखिए, ये है आपका मकर रेखा। मकर रेखा पे जो अवस्थित देश हैं इनके लिए हम लोग एक कोड याद करेंगे, M B B S play Pacman, यानी एम बी बी एस ने खेला पैकमैन। पैकमैन एक जैसे, अ, गेम्स वगैरह आते हैं ऑनलाइन, ऐसे एक गेम होता है। तो क्या हम लोग देखेंगे, M B B S, M B B S, M B B S, M B B S, ठीक। अब दूसरा कलर कर लेते हैं, M B B S play, M B B S play, P L A, ये ऐसे रहेगा प्ले जो है, इसका कोई मतलब नहीं है। Pacman, P A C M A N, इसको आप लोगों को याद करना है, M B B S play Pacman, या ऐसे याद कर लीजिएगा कि एम बी बी एस ने खेला पैकमैन खे-, गेम, ठीक। जिसमें से केवल हमको याद करना है M B B S, एम बी बी एस और पैकमैन, इन्हीं के आधार पर हम जो है पूरे के पूरे जितने भी देश अवस्थित हैं उनको जान लेंगे। तो जानते हैं कौन कौन से देश है। एम बी बी एस में चार होता है, पैकमैन में आपका कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चार दस, टोटल दस देश अवस्थित हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले देखते हैं, और हाँ ये भी देख लेते हैं कि कौन कौन से महाद्वीप में, जैसे ये वाला जो है ये नॉर्थ क्या है, साउथ अमेरिका है, ये वाला क्या है आपका अफ्रीका है, और ये ऑस्ट्रेलिया है ही। तो तीन जो है महाद्वीपों में अवस्थित हैं। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले आप देखेंगे तो जो नॉर्थ ये साउथ अमेरिका है, साउथ अमेरिका में हम लोग क्या देखेंगे, साउथ अमेरिका में हम लोग देखेंगे कि सबसे पहले ये चिली, ये जो चिली है यहाँ पे, ये देखिए ये जो पिंक कलर का है ये चिली है। दूसरा ये आपका अर्जेंटीना है, ये अर्जेंटीना है। यहाँ से देखिए ये, ये जो है यही है tropic of Capricorn. तो चिली एक हो गया, अर्जेंटीना दो हो गया, चिली अर्जेंटीना। ऊपर से ब्राज़ील, ये जो ब्राज़ील है ये ब्राज़ील यहाँ तक आया है, नीचे तक आया है, ऐसे देखिए ब्राज़ील आया है तो ये ब्राज़ील हो गया। और ये बीच में जो है ये आपका पराग्वे जो है, ये पराग्वे ये है। तो टोटल चार हो गए यहाँ से, ठीक, चार हो गए यहाँ से। अभी तो हम अब केवल अवस्थिति देख रहे हैं, अभी जो कोड है उसके अनुसार भी देख लेंगे। तो ये हो गया आपका साउथ अमेरिका से। अब हम देखते हैं साउथ जो है ये अफ्रीका से देखते हैं। तो अफ्रीका में कौन-कौन से हैं, अफ्रीका में सबसे पहले हम लोग देखते हैं, थोड़ा सा इसको बड़ा करते हैं अफ्रीका को। अब देखते हैं अफ्रीका में एक तो है यहाँ पे नामीबिया नंबर एक, दो यहाँ पे देखिए आप बोत्सवाना है, बोत्सवाना हो गया। और आप लोग ये देखिए बोत्सवाना के बाद यहाँ से देखिए सीधे चली जा रही है निकलते हुए मोजाम्बिक, ये मोजाम्बिक हो गया और ये मेडागास्कर हो गया। तो एक दो तीन चार ये इधर हो गए, चार उधर हो गए, आठ हो गए, बचा कौन, एक बचा साउथ अफ्रीका। क्योंकि साउथ अफ्रीका जो है ये देखिए यहाँ से साउथ अफ्रीका यहाँ तक जा रहा है, तो साउथ अफ्रीका भी इस रेखा पे आ रहा है। और एक हो गया आपका ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया भी हो गया। तो हुए कितने टोटल, टोटल हुए दस। अब हम लोग इसको थोड़ा सा मिनिमाइज करके फिर सबको देख लेते हैं इकट्ठे। तो हम लोगों ने क्या कोड बनाया था, हम लोगों ने बनाया था M B B S, M B B S, M B B S, M B B S play Pacman, यानी एम बी बी एस ने खेला पैकमैन। तो एम से क्या हो गया आपका, मोजाम्बिक हो गया, यहाँ वाला आपका मोजाम्बिक, ठीक। M B B S, B से क्या हो गया आपका बोत्सवाना, ये बोत्सवाना हो गया। तीसरा बी से ब्राज़ील, एस से आपका क्या हो गया South Africa. M B B S play कुछ था नहीं, पैकमैन अब देखना है। पी से हो गया आपका पराग्वे, ए से हो गया आपका अर्जेंटीना, सी से आपका हो गया चिली, यम से आपका फिर हो गया ये मेडागास्कर, ये जो नीचे मेडागास्कर है मेडागास्कर, ए से आपका हो गया ऑस्ट्रेलिया और यन से हो गया आपका ये नामीबिया। तो इतने देश हैं टोटल जो अवस्थित हैं। बाकी इधर तो टोंगा वगैरह है, लेकिन जो पूछा जाता है इन महाद्वीपों में से यही पूछा जाता है। तो कोड आपका हो गया ये M B B S play Pacman. या फिर अगर आप याद करना चाहें तो एक कोड और है जो आपकी सुलभता जैसा आप चाहें, वो क्या है, A B C P M square N B S A, ठीक, ए बी ये बी है, A B C P, A B C P M square, A B C P M square N B S A या M B B S play Pacman, जैसा आपको सुलभ हो। तो इतने देश जो हैं आपका जो है मकर रेखा पर अवस्थित हैं। ऐसे ही हम आपको कर्क रेखा पर अवस्थित और जो है भूमध्य रेखा पर अवस्थित देशों के बारे में बताएंगे। धन्यवाद।